Hello student, this is LCM and HCM part 3। इसका पार्ट 1 एंड पार्ट 2 भी मैं अपलोड कर चुकी हूँ और अगर आप लोग, अ, उस पार्ट 1 और पार्ट 2 वाले वीडियो को देखिएगा तो इसका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा क्लियर होगा और जिसका लिंक हम आई बटन में और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है। तो चलिए आज के क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। Uh, the LCM of two numbers is 4 times their HCF. The sum of the LCM and HCF is 125. If one of the number is 100, then the other number is what? ठीक है, तो इसमें क-, सबसे पहले हम लोग लिख लेते हैं क्या क्या दिया गया है ना। तो एलसीएम कुछ इस तरह दिया है, 4 ऑफ किसका, HCF का, है ना, और साथ ही साथ, अ, ये भी दे दिया है LCM प्लस HCF दे दिया इक्वल्स टू 125, और क्या दिया है, one of the number is 100, है ना। तो फाइंड आउट क्या करना है, अनदर नंबर, ठीक है, अनदर नंबर। इसका फॉर्मूला हम लोग जानते हैं ना कि LCM multiply HCF divided by one of the number, ठीक है, जो पहला नंबर है। तो एलसीएम का वैल्यू तो, अ, नहीं फाइंड आउट किया हुआ है, इस तरह से हम लोग को करना होगा, लेकिन वन ऑफ द नंबर दे दिया इसलिए मैंने यहाँ पे 100 लिख दिया है, ठीक है। तो चलिए फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ से अच्छा एलसीएम जब हम लोग इतना बढ़ा सकते हैं ना, 4, और HCF को हम लोग एच सिर्फ लिख रहे हैं, ठीक है, 4h, और इधर रहा हम लोग का असली रियल वाला जो एक ठो है एच, वो is equal to 125। फिर क्या हो जाएगा, इधर आगे थोड़ा बढ़े तो 5h equals to 125, फिर 5 से ये कट जाएगा तो बचेगा हम लोग का 25, therefore h is equal to 25 हो गया। तो h का वैल्यू हम लोग निकाल लिए 25, इसको हम लोग, अ, अगर h का निकल गया तो एलसीएम का भी निकल ही जाएगा, है ना, क्योंकि LCM इक्वल्स टू 4 गुने है किसका, h का, तो 4 मल्टीप्लाई 25 इक्वल्स टू what, 100, है ना। तो बैठाओ यहाँ पे वैल्यू, एलसीएम का आ गया 100, HCM का, HCF का तो आ गया 25, और पहले वन ऑफ द नंबर था 100, ये दोनों गया, रिमेनिंग क्या रह गया हम लोग का 25, ठीक है। तो 25 यानी कि ऑप्शन नंबर 2 जो है हम लोग का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, product of the two co prime numbers is 117, तो देयर एलसीएम होगा क्या, क्या होगा। देखो पहले समझो कि को प्राइम नंबर्स मतलब क्या होता है, हम पहले भी बता दिए को प्राइम नंबर्स मतलब होता है जिसका HCF जो है 1 हो। अगर हम सिंपल वर्ड में समझाएं, बहुत ही छोटा, अ, भाषा में, तो जैसे कि कोई भी दो नंबर जिसको जो खुद से कटे या 1 से कटे, ये दो नंबर से वो कटेगा तो उस सभी नंबर को हम लोग बोलेंगे को प्राइम नंबर्स, ठीक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं, क्या क्या दिया है, प्रोडक्ट दे दिया है और फाइंड आउट क्या करना है, एलसीएम हम लोग को फाइंड आउट करना है। तो और एक ठो बात ये भी बताया है कि HCF of two prime numbers इक्वल्स टू होगा वन, है ना, को प्राइम नंबर्स है तो इसलिए वन हो जाएगा हम लोग का, ठीक है। एक बात हो सकता है कि प्रोडक्ट यहाँ पर अगर इस हिसाब से ले हम लोग, product of the numbers, product of the जो नंबर्स आएगा वो किसके बराबर हो जाएगा, there LCM के बराबर हो जाएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये जो है को प्राइम नंबर है, बार बार ध्यान रखो ये को प्राइम नंबर है, इसलिए इसका जो प्रोडक्ट है वो एलसीएम के बराबर हो जाएगा। अगर आप लोगों को यकीन नहीं होता तो आप लोग खुद से निकाल सकते हैं, देख लेना। तो वन वन सेवन जो नंबर इसका प्रोडक्ट था, सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, इसका दो ठो नंबर फाइंड आउट करेंगे जो कि थर्टीन, नाइन, थर्टी नाइन से होता है ना वन वन सेवन। तो हम लोग का जो अगर इन दोनों का हम लोग एलसीएम निकालना चाहें, इन दोनों नंबर का एलसीएम कितना निकलेगा, वन वन सेवन ही निकलेगा, ठीक है। तो यही हो गया हम लोग का करेक्ट आंसर, यानी कि option number is our correct answer. Question number twenty three, the product of the two numbers is two one six zero and the HCF is twelve, number of such pairs is. तो product of the two number दे दिया है टू वन सिक्स जीरो और उसका HCF भी दे दिया हम लोग को ट्वेल्व। तो पूछ रहा है कितना नंबर ऑफ पेयर्स होंगे, ठीक है। तो इसका हम अगर शॉर्ट ट्रिक तुम लोगों को बताने जाए तो टू वन सिक्स जीरो को HCF से दो बार मल्टीप्लाई कर देते हैं, हो जाएगा, हो जाएगा। तो ट्वेल्व से अगर इसको, अ, ले जाए तो वन एट्टी होगा और फिर इस ट्वेल्व से इसको लेके जाएंगे हम लोग, हम लोग का हो जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। अब फिफ्टीन को पेयर्स में तोड़ेंगे हम लोग, एक तो पेयर ये हो गया थ्री फाइव से फिफ्टीन और एक तो पेयर ये हो गया, ठीक है, दो तो पेयर हो गया। देखो तो अब नंबर्स क्या होंगे, ठीक है। अगर हम लोग इसमें, ये हम पहले ही बता दिया है, अगर हम लोग इसमें HCF से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हम लोग को नंबर, ये जो है ये दोनों रेशियो है नंबर्स का, लेकिन नंबर्स कब आएगा, जब HCF से मल्टीप्लाई कर देंगे तब, ठीक है। हो गया इधर ये, अ, ट्वेल्व थी इधर थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फाइव जो सिक्सटी और इधर से आ गया ट्वेल्व और वन एट्टी। तो टोटल कितने पेयर्स हो गए, टू पेयर्स, ठीक है। तो two is our correct answer. Question number twenty four, LCM of two numbers is इतना, यानी कि एलसीएम दे दिया है two zero seven nine, HCF भी दे दिया है ट्वेंटी सेवन एंड वन नंबर भी दे दिया है हम लोग को वन एट्टी नाइन। तो पूछ रहा है कि अनदर नंबर क्या होगा। बहुत सिंपल है, ऊपर में LCM multiply HCF divided by जो हम लोग का एक नंबर है वो ट्वेंटी सेवन से इसको करते हैं तो सेवन टाइम्स में जाएगा, फिर सेवन से अगर इसको हम लोग काटते हैं तो टू नाइन्टी सेवन हो गया, इधर पे टू नाइन्टी सेवन, तो हम लोग का जो है आंसर हो गया ये two ninety seven. Question number twenty five, the product of the two numbers is two zero two eight और HCF दिया है थर्टीन, तो नंबर ऑफ सच पेयर्स निकालना है, ठीक है। तो दोनों का हम लोग लिख लिया आराम से, यहाँ पे जो जो वैल्यू दिया हुआ है, और अब जो है हम लोग इसका फाइनली जो है पेयर्स निकालेंगे। पेयर्स निकालने के लिए, अ, क्या करेंगे, शॉर्ट ट्रिक है ये, दो बार थर्टीन से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो जब भी हम लोग इसको सॉल्व सॉल्व कर देते हैं फाइनली तो आ जाएगा हम लोग का वैल्यू ट्वेल्व ठीक है? अब क्या करेंगे? ट्वेल्व को जो है पेयर्स में तोड़ेंगे। तो सबसे पहला तो वन कॉमा ट्वेल्व का पेयर बन जाएगा, ठीक है? फिर क्या बन जाता है और एक ठो थ्री कॉमा फोर का भी पेयर बन जा रहा है, हो गया ना? अब है टू कॉमा सिक्स भी बन जा रहा है, तीन टो पेयर इसके आगे भी बन सकता है आ, लेकिन इसके आगे जो भी बनेगा वो को प्राइम नंबर्स नहीं होगा। जैसे कि यहाँ पे भी इन तीनों में भी हम एक ठो बता देते हैं, ये जो है को प्राइम नंबर्स नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका HCF जो है वन नहीं आएगा, ठीक है? तो यानी कि ये दोनों को ही हम लोग लेंगे, सिर्फ ये दोनों को लेंगे तो नंबर ऑफ पेयर्स कितने हो जाएंगे हम लोग का टू, यानी कि option number two is our correct answer. Question number twenty six, HCF and LCM of two numbers are thirteen and four five five. तो if one of the number lies between seventy five and one twenty five तो अदर नंबर क्या होगा, ठीक है? तो सबसे पहले जो जो वैल्यू दिया है उन सबको नोट डाउन कर लेते हैं। ये हुआ एलसीएम हम लोग का हो गया फोर फिफ्टी फाइव, ठीक है? वन नंबर दिया है, वन नंबर का वैल्यू दिया है कि वैल्यू तो नहीं दिया एग्जैक्टली, लेकिन बोल दिया है कि lies between seventy five and one twenty five. तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग एलसीएम को HCF से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है? कितना आ जाएगा हम लोग का, थर्टी फाइव आ जाएगा, हो गया। इसको क्या करेंगे, पेयर्स में तोड़ते हैं, तो फाइव कॉमा सेवन में टूट जाएगा। फिर जो पेयर आया है हम लोग का एक ठो, देखो थर्टी फाइव का जो है एक ही ठो ये पेयर आएगा या फिर ये एक ठो पेयर आ सकता है, ठीक है? तो फिर ये जो रेशियो है, जो नंबर्स का रेशियो आया, इसको नंबर बनाने के लिए क्या करेंगे, HCF से मल्टीप्लाई करेंगे। तो यानी कि इसको थर्टीन से, इसको भी थर्टीन से, इसको अगर हम थर्टीन से मल्टीप्लाई करते हैं तो जो पहला नंबर है उसको क्या बोल रहा है, seventy five and one twenty five के बीच में आना चाहिए, लेकिन नहीं आएगा बीच में, अगर बहुत ज़्यादा नंबर आ जाएगा ना, तो इसमें ही मतलब हम लोग का आशा है, इसलिए हम ये पेयर ऊपर में लिख दिया। चलो इसको मल्टीप्लाई करते हैं, क्या आ जाएगा हम लोग का, एक ठो नंबर तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा और दूसरा नंबर आ जाएगा हम लोग को नाइन्टी वन, ठीक है? तो नाइन्टी वन जो है हम लोग का इस दोनों के बीच में जो है लाई करता है, यानी कि option number two is our correct answer. Question number twenty seven, HCF of two number दिया हुआ है एट, ठीक है, यानी कि HCF of two numbers, किसी भी टू नंबर का एट दिया है, ठीक है। तो पूछ रहा है इनसे में से कौन सा जो है उन दोनों नंबर का एलसीएम नहीं हो सकता है, ठीक है। तो देखो जो भी एलसीएम होगा वो जो है एट से डिविजिबल जरूर होगा, होगा कि नहीं, क्योंकि कोई भी एलसीएम के अंदर में क्या छुपा रहता है, नंबर और साथ ही साथ HCF, दोनों चीज छुपा रहता है ना, तो इसीलिए एट के टेबल में वो आना चाहिए। तो देखो एट, इस एट के टेबल में ट्वेंटी फोर आता है, फोर्टी एट आता है, फिफ्टी सिक्स आता है, लेकिन सिक्सटी जो है नहीं आता है। तो हम लोग का सिक्सटी जो हम लोग यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the HCF of the two numbers is twenty three and the other factors of their LCM are thirteen and fourteen, the larger of the two numbers is.
ठीक है, तो HCF का वैल्यू दे दिया है 23 और अदर टू फैक्टर्स दिया है 13 एंड 14। तो कैसे निकालेंगे इसको? एलसीएम का अदर टू फैक्टर यानी कि ये जो ऊपर वाला और नीचे में हम लोग हो गए HCF, लेकिन इससे हम लोग का कोई वैल्यू आने वाला है नहीं। एक तो है 13, एक तो है 14, इसको हम लोग जो है HCF जो कि 23 है उससे मल्टीप्लाई करते हैं। ठीक है, तो देखो इन दोनों में से कौन सा बड़ा होगा, देखने में ही लग रहा है जिसका ये 14 जो है, अ, बड़ा है 13 से, तो इसी का वैल्यू जो हम लोग का बड़ा होगा। इसमें क्या पूछ रहा है, larger of the two numbers पूछ रहा है, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा 322, और इसका वैल्यू कितना आ जाएगा two nine nine, two nine nine. ठीक है, तो इसका मतलब कौन सा सही हो गया हम लोग का, ऑप्शन नंबर 4 सही हो गया। लार्जर नंबर पूछ रहा था जो कि ऑप्शन नंबर 4 है। Question number 29, LCM of three different numbers is 120, मतलब एलसीएम जो है 120 है। तो अगर हम लोग एलसीएम निकालने जाए इसका तो कुछ इस तरह से निकलेगा, है ना, है ना। और अगर हम इसका HCF निकालें तो देखो बहुत सारा HCF निकल सकता है, जैसे कि 120 से जो जो 120 को जो जो, अ, डिवाइड कर दे, जैसे कि 4, 8, 12 या 24, है ना, हो सकता है। तो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि इन सब में से कौन सा फॉलोइंग है जो इसका can not be इस HCF, HCF नहीं हो सकता है, इन सब में से कौन सा ऑप्शन में से है। तो, अ, 8 हो गया, 12 भी हो जाएगा, 24 भी हो जाएगा, लेकिन 35 नहीं हो सकता है। ठीक है, तो हम लोग का 35 ही जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। Question number 13, the HCF and LCM of two numbers are 44 and 264, यानी कि HCF का वैल्यू दिया 44 और LCM का वैल्यू दे दिया हम लोग को 264। अच्छा, if the first number is divided by 2 the quotient is 44, the other number is what. तो अगर हम फर्स्ट नंबर का देखो दो दो चीज़ दे दिया है ना, फर्स्ट नंबर क्या दिया है पहले तो डिवाइडेड बाय 2, किससे डिवाइड हो रहा है 2 से, और क्वेश्चन क्या है 44। तो अगर हम लोग 44 से 2 को मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एक तो चीज़ मिल जाता है, माने एक तो नंबर मिल जाता है जो कि 88 है। ठीक है, और यही 88 जो है हम लोग का हो गया फर्स्ट नंबर। ठीक है, क्वेश्चन से मल्टीप्लाई कर देते हैं वो नंबर जिसको वो, अ, वो डिवाइड कर रहा है तो हम लोग को वो नंबर मिल जाता है। तो अब तो अनदर नंबर फाइंड आउट करना बहुत ही सिंपल हो गया है, है ना, क्योंकि फर्स्ट नंबर मिल मिल गया है। तो 44 मल्टीप्लाई 264 डिवाइडेड बाई 88, तो सबसे पहले 44 से इसको करते हैं तो 2 टाइम्स में, 2 से इसको करते हैं तो 132, यानी कि हम लोग का जो आंसर है वो 132 हो गया। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। जल्द ही मैं इसका पार्ट 4 भी अपलोड करने वाली हूँ, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नए नए videos पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कर देना।